नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ललित सोनी और आप देख रहे हैं target 70th BPSC 2024 practice series by Drishti PCS। इस सीरीज में हम लोग कुछ ऐसे एपिसोड के साथ आपके सामने आएंगे जिसमें हम लोग लगभग 50 के आसपास सवाल हर एपिसोड में आपसे डिस्कस करेंगे, जो कि आपके प्रैक्टिस के मायनों से काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। इससे पहले दो एपिसोड और अपलोड हो चुके हैं, ये हमारा तीसरा एपिसोड है। जैसा कि आपको केवल सर ने बताया होगा कि हर हफ्ते हम लोग मंगलवार शाम, गुरुवार शाम और सप्ताह के अंत में भी एक एपिसोड लेकर के आएंगे। तो इस एपिसोड में आप ये समझ लीजिए कि आपकी प्रैक्टिस हो रही है, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम से पहले जब हम प्रीलिम्स की बात करें तो प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और इस 40-45 मिनट के इस वीडियो में आपके लगभग 50 सवालों की प्रैक्टिस होगी और हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कवर करें, इसलिए स्पीड थोड़ी ज़्यादा होगी क्योंकि ये एक रिवीजन सीरीज है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले सवाल के साथ। पहला सवाल है, भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास एकुवेरिन आयोजित किया गया था? यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑप्शंस दिए गए हैं जो कि बांग्लादेश, म्यांमार, मालदीव और श्रीलंका है। जब हम बात कर रहे हैं एकुवेरिन की तो ये आपका मालदीव के साथ एक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास था, तो ऑप्शन सी जो है आपका सही उत्तर होगा। इसे उत्तराखंड के चौबटिया में कंडक्ट किया गया था 24 जून 2023 को। ये 11 जून से 24 जून के बीच में चलने वाला अभ्यास रहा है और ये 12वां संस्करण था इस अभ्यास का। तो ध्यान रखिएगा, जब हम एकुवेरिन की बात करते हैं तो वो भारत और मालदीव के बीच में होने वाला एक सैन्य अभ्यास है। ठीक है, इससे पता क्या चलता है? इससे आप देखेंगे कि दोनों सेनाओं के बीच में एक कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन को बढ़ावा मिलता है। इसके अलावा इसके अंदर आप देखेंगे काउंटर इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस के बीच में, दो देशों के बीच में सामंजस्य बिठाने के लिए यह अभ्यास किया गया था। ठीक है, अगला सवाल है, भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड IREDA के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि यह भारत सरकार का एक मिनी रत्न उद्यम है। दूसरा है कि यह विद्युत मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है। ठीक है, आपसे पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। देखा जाए तो ये दोनों ही जो स्टेटमेंट है यहाँ गलत है, तो आप कह सकते हैं ऑप्शन सी जो है आपका सही उत्तर होगा। ये गलत क्यों है ये देख लेते हैं। जब हम बात कर रहे हैं IREDA की तो ये भारत सरकार के एक नवरत्न श्रेणी का उद्यम है, ना कि मिनी रत्न का। ठीक है, तो इसकी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। दूसरा आप देखेंगे कि ये जो है ministry of new and renewable energy यानी कि नवीन एवं नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अंदर में आता है ये, तो आप कह सकते हैं कि दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ गलत है। अब आगे देखेंगे तीसरा सवाल, निम्नलिखित में से किस देश ने फतह नामक हाइपरसोनिक मिसाइल विकसित की है? <clears throat> Option है मिस्र, ईरान, पाकिस्तान और तुर्की। फतह नामक हाइपरसोनिक मिसाइल, तो यहाँ पे आपका उत्तर होगा बी, ईरान। ईरान ने इस तरीके की एक मिसाइल डेवलप की है। देखेंगे ईरान ने हाल ही में फतह नामक हाइपरसोनिक मिसाइल विकसित की है। इसकी स्पीड जो है 13 मैक है। 13 मैक जो है वो आपका बेसिकली साउंड की स्पीड को कैलकुलेट करने के लिए यूज किया जाता है, और जब मिसाइल की स्पीड वगैरह की बात कर रहे हैं तो उनका रेफरेंस साउंड की स्पीड के साथ दिया जाता है। ठीक है, तो ये 13 मैक की गति से चल सकती है और एक आधुनिक वायु रक्षा प्रणालियों को भेदने में भी सक्षम है। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है आपका यहाँ पे उत्तर है और मिसाइल का नाम है फतह। अगला सवाल है कि भारत 6G alliance के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने वायरलेस संचार की अगली सीमा 6G प्रौद्योगिकी में नवाचार तथा नेतृत्व को बढ़ावा देने के लिए भारत 6G alliance B6GA launch किया है। दूसरा स्टेटमेंट है यहाँ पे, इससे भारत को 6G प्रौद्योगिकी का विकास करने और उसे अपनाने में सहायता मिलेगी, जिसका अर्थव्यवस्था, समाज तथा पर्यावरण पर व्यापक प्रभाव पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने वायरलेस संचार की अगली सीमा, यहाँ पे मंत्रालय का नाम गलत दिया गया है। ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे ये दूर संचार विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है, ना कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। दूसरा, इससे भारत को सहायता मिलेगी किसमें, आपके प्रौद्योगिकी का विकास करने में और नई प्रौद्योगिकी को अपनाने में, तो ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी आपका जो है यहाँ सही उत्तर होगा, केवल दो। ठीक है, इसके बारे में बात कर चुके हैं कि ये दूर संचार विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया अलायंस है जिसका नाम है भारत 6G alliance. ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, भारत के रक्षा मंत्रालय में निम्नलिखित में से किस देश से MQ-9B सशस्त्र ड्रोन की खरीद के लिए स्वीकृति प्रदान की है? इजराइल, रूस, यूएसए और फ्रांस। ठीक है, यहाँ पे नाम दिया गया है MQ-9B सशस्त्र ड्रोन, इसके लिए यूएसए के साथ हमारी ये डील होगी। ठीक है, तो यहाँ आप देखेंगे ऑप्शन सी जो है वो आपका सही उत्तर है, यूएसए। यहाँ पे आप डिस्कस करने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि सीधी सी बात है, जब ड्रोन की बात की जाती है तो जनरली उसको सर्वेलेंस के लिए यूज किया जाता है। तो आप देखेंगे कि ये भारतीय सशस्त्र बलों की निगरानी और टोही क्षमताओं को बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाएगा। इसका नाम आप याद रखिएगा MQ-9B, जो कि यूएसए के साथ हमने ये डील की है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस ग्रह के चारों ओर वलय नहीं है? वलय मतलब रिंग्स। जब आप देखते हैं ग्रहों के फोटोज, प्लैनेट्स के फोटोज देखते हैं, तो आपने शनि का जब फोटो देखा होगा उसके पास में एक ऐसी रिंग बनी हुई है। ऐसे वलय किसमें से नहीं है? अरुण, बृहस्पति, शनि या फिर वरुण। यहाँ पे आपका सही उत्तर है वरुण।
जब हम बात करते हैं बृहस्पति की या फिर अरुण की, तो इनके वलय उतने ज्यादा प्रोमिनेंटली दिखते नहीं है। शनि का वलय बहुत ज्यादा प्रोमिनेंटली दिखता है, आपको सीधे सीधे एक रिंग बनी हुई दिखेगी, लेकिन ये वलय बृहस्पति और अरुण पे भी वहां पे पाए जाते हैं, वरुण पर ऐसे वलय नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी जो है आपका सही उत्तर है। यहाँ पे आप देखेंगे सौर मंडल में कौन कौन सी इकाइयां होती है, आप पता है आपको कि सूर्य है, 8 ग्रह है, पहले 9 माने जाते थे, फिर एक को बाहर कर दिया गया था। ठीक है, उसके अलावा चंद्रमा, इसके अलावा भी और भी उल्का पिंड वगैरह आपके सौर मंडल में पाए जाते हैं। इनमें से अगर वलय की बात करें तो यहाँ पे आपको बृहस्पति, शनि और अरुण के पास आपको ऐसे अपने वलय मिलेंगे, और अगर हमने देखा है कि वरुण पे ऐसा कोई वलय नहीं है। इसके अलावा जो मंगल, बुध या फिर पृथ्वी की बात करें तो भी इन पे ऐसे वलय नहीं है। ठीक है, अगला सवाल है, आपके पास असर्शन और रीजन दिया हुआ है, अभिकथन और उसका कारण दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे सही ऑप्शन का चुनाव करना है। देखिए पहला कथन पढ़ते हैं जो कि अभिकथन है, पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। ठीक है, दूसरा है, चंद्रमा पृथ्वी का परिक्रमण लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और एक परिभ्रमण पूरा करने में भी उसको ठीक उतना ही समय लगता है। अब देखिए ये अपनी धुरी पे जितना घूमता है और पृथ्वी के अराउंड जैसे घूमता है उसमें उसको बराबर समय लगता है। इसकी वजह से क्या होता है कि चंद्रमा का एक भाग हमेशा पृथ्वी के सामने रहता है। इसकी वजह से आप कह सकते हैं पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है, जिसे हम near side of the moon कहते हैं। ठीक है, तो ये बात बिल्कुल सही है। और ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि चंद्रमा का पृथ्वी का परिक्रमण लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और अपने जो परिभ्रमण है उसे भी सेम वक्त के अंदर पूरा करता है। इसलिए आप कह सकते हैं कि दोनों स्टेटमेंट सही है और जो दूसरा स्टेटमेंट है वो पहले का सही कारण भी है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे देखेंगे ए और आर दोनों ही सही है, किंतु आर एक की सही व्याख्या है। यहाँ पे बोल रहा है ये सही व्याख्या है, तो बिल्कुल हमने देखा है ये सही व्याख्या है, तो ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ सही उत्तर होगा। ठीक है, यहाँ पे आप रीजन दिया हुआ है जिसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो इसको वापस रिपीट करने का कोई मतलब बनता नहीं है। आप ध्यान रखिएगा कि चंद्रमा अपनी धुरी पर और पृथ्वी के अराउंड घूमने में बराबर टाइम लेता है। ठीक है, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित है? उष्ण कटिबंध अधिकतम ऊष्मा और तापमान प्राप्त करता है, शीतोष्ण कटिबंध मध्यम ऊष्मा और तापमान प्राप्त करता है, शीत कटिबंध जो कि सबसे कम ऊष्मा और तापमान प्राप्त करना है। आपको यहाँ सही कूट का चुनाव करना है। अब देख लीजिए कि जब हम पृथ्वी की बात करते हैं कुछ इस तरीके से है, ये अपनी धुरी पे कुछ झुकी हुई भी है, ये आपका इक्वेटर है और ये आपकी पहले जो यूं कहें कि कर्क रेखा और मकर रेखा है। ठीक है, आपको पता है कि ये जो एरिया है इसको हम लोग ट्रॉपिकल रीजन कहते हैं, ट्रॉपिकल रीजन या फिर उष्णकटिबंधीय रीजन कहते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे शीतोष्ण रीजन, शीतोष्ण कटिबंध, और उसके बाद है शीत कटिबंध। अब सूरज की पोजीशन कुछ यहाँ पे है इक्वेटर के अलोंग यहाँ पे, और ये इन दो रेखाओं के बीच में रहता है, कर्क और मकर रेखा के बीच में आते जाते रहता है, ठीक है। तो मतलब सूरज की जो रोशनी है वो सबसे ज्यादा यहाँ इक्वेटर के आसपास पड़ती है, ठीक है। और फिर जब ये यहाँ होता है तो थोड़ी बहुत रोशनी इधर भी पड़ती है और थोड़ी बहुत रोशनी इधर पड़ती है जब ये यहाँ आ जाता है। इसका मतलब ये है कि ये जो एरियाज है, जो आपके शीत कटिबंध के जो क्षेत्र है, यहाँ पे सूरज का ताप बहुत कम जाता है, ठीक है। तो यहाँ आप देखिए शीत कटिबंध में सबसे कम ऊष्मा और तापमान प्राप्त होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। फिर आप पहला देख लीजिए उष्ण कटिबंध, जो कि आपका ये बीच वाला बेल्ट है, यहाँ पे अधिकतम ऊष्मा और तापमान प्राप्त करता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। जो बचा हुआ है वो मध्यम है, तो वो मध्यम ऊष्मा और तापमान प्राप्त करता है, यानी कि ये तीनों ही आपके सही है। ऑप्शन डी जो है वो आपका सही उत्तर होगा यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ आप देख सकते हैं एक फोटो दी हुई है यहाँ पे, आप देखिए ये आपका विषुवत रेखा यानी इक्वेटर लाइन है, उसके बाद कर्क रेखा है, उसके बाद मकर रेखा है। अब जो ये एरिया है इसके बीच में, ये आपका उष्णकटिबंध है, ठीक है। यहाँ पे सूरज का सबसे ज्यादा ऊष्मा और तापमान देखने को मिलता है। उसके बाद अगला जो है यहाँ पे आप देखेंगे ये जो आर्कटिक वृत्त है उसके नीचे और कर्क रेखा से ऊपर आपका शीतोष्ण कटिबंध होता है जो उत्तरी भाग में। ऐसे ही दक्षिणी हेमिस्फीयर में या फिर सदर्न हेमिस्फीयर में भी शीतोष्ण कटिबंध होता है, ठीक है। यहाँ पे मध्यम ऊष्मा और तापमान होता है। उसके अलावा जब हम लोग शीत कटिबंध की बात करते हैं यहाँ पे सबसे कम ऊष्मा और तापमान देखने को मिलता है, जो कि हम बात कर चुके हैं, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 9, अफ्रीका स्थित माउंट किलिमंजारो किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? आपके साथ ऑप्शन दिए गए हैं। जब हम किलिमंजारो की बात करते हैं तो किलिमंजारो एक ज्वालामुखी पर्वत है, यानी कि वॉल्केनिक माउंटेन है, ज्वालामुखी, ठीक है। यहाँ पे ज्वालामुखी फूटते रहते हैं, इसलिए ये एक ज्वालामुखी पर्वत है। ऑप्शन सी जो है यहाँ पे आपका सही उत्तर है। अब अगर बात करें किलिमंजारो जो है वो स्थित कहाँ है, वो अफ्रीका में स्थित है। ये लोकेशन आपको दी गई है। ये तंजानिया में स्थित एक पर्वत है जो कि ज्वालामुखी श्रेणी का पर्वत है, ठीक है। यहाँ पे इसके बारे में बात लिखी हुई है, आप देखेंगे माउंट किलिमंजारो अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है। यह एक सुप्त ज्वालामुखी है। उसके अलावा 3 ज्वालामुखी शिखरों कीबो, मावेंजी और शीरा से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात कर चुके हैं और ये तंजानिया में स्थित है, जो कि इस मैप के अंदर विजिबल है अच्छे से, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी परत को भू पर्पटी कहते हैं। दूसरा है, यह महाद्वीपीय संहति पर लगभग 5 किलोमीटर और महासागरीय सतह पर लगभग 35 किलोमीटर है। आपको ये याद रखने की जरूरत नहीं है कि कितने किलोमीटर है, बट आपको ये पता होना चाहिए कि कहां पे ये इसकी थिकनेस ज्यादा है, कहां पे इसकी थिकनेस कम है, ठीक है। आपको यहाँ पे सही जो कथन है उनका चुनाव करना है। पहला है, पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी परत को भूपर्पटी कहते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप ये देखेंगे, ये पृथ्वी का आंतरिक जो संरचना है उसकी पिक्चर दी गई है। ये आपका आंतरिक कोर है, ठीक है। फिर अगर हम मेंटल की बात करें, मेंटल के दो हिस्से होते हैं, एक आपका ऊपरी मेंटल होता है, दूसरा निचला मेंटल होता है। उसके ऊपर जो सबसे बाहरी जो आपकी परत होती है उसको भूपर्पटी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात तो क्लियर हो गई कि पहला कथन यहाँ सही है, ठीक है। अब आ जाते हैं दूसरे कथन पे, महाद्वीपीय संहति पर लगभग 5 किलोमीटर और महासागरीय पर 35 किलोमीटर। मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि जब हम लोग महाद्वीप की बात करें या फिर कॉन्टिनेंट की बात करें, ठीक है, कॉन्टिनेंट पे या महाद्वीप पे जो इसकी थिकनेस होती है वो ज्यादा होती है और महासागरीय सतह पर कम होती है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये उल्टा बता रहा है, तो केवल एक जो है आपका सही उत्तर होगा। यहाँ पे आप इस फोटो में देख सकते हैं कि ये आपकी जो है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट यानी कि महाद्वीपीय क्रस्ट जो है उसकी थिकनेस यहाँ पे ज्यादा दी गई है, और जब हम महासागरीय यानी कि ओशनिक क्रस्ट की बात करें तो वो खाली यहाँ पे बहुत कम दी गई है, यानी कि ये लगभग 35 किलोमीटर के आसपास है और ये आपकी 5 किलोमीटर के आसपास। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। मानव जीनोम एडिटिंग प्रौद्योगिकियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका उपयोग केवल कायिक कोशिकाओं पर ही किया जा सकता है। दूसरा है, इसका उपयोग ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस HIV के उपचार में किया जा सकता है। जब यहाँ बात लिखी है कि किया जा सकता है तो ये बात सही है कि इनका उपचार में उपयोग तो किया जा सकता है और लोग कर भी रहे हैं, तो HIV के उपचार में इसका उपयोग किया जा सकता है, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ लिखा हुआ है कि इनका उपयोग केवल कायिक कोशिकाओं पर ही किया जा सकता है, ऐसा नहीं है, प्रजनन कोशिकाओं पर भी इसका उपयोग किया जा सकता है। वो बात अलग है कि जब हम उन पर इसका उपयोग करते हैं तो एक एथिकल या फिर लीगल डिबेट आ जाती है उसके अंदर, वो अलग बात है, लेकिन इसका उपयोग तो किया जा सकता है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। दूसरा केवल जो स्टेटमेंट दिया गया वो सही है, तो ऑप्शन बी जो है वो आपका यहाँ सही उत्तर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं, यहाँ पे इसी के बारे में लिखा गया है जो हमने बात कर दी है। यहाँ पे देखिए प्रजनन कोशिकाओं पर भी इसका उपयोग किया जा सकता है, हालांकि नैतिक और विधिक बहस का हिस्सा है जो कि हम देख चुके हैं। ठीक है, कायिक कोशिकाओं पे तो किया ही जा रहा है, सोमेटिक सेल पे किया ही जा रहा है इसका उपयोग। और रही बात HIV के उपचार के लिए, तो वो बात भी यहाँ पे सत्य है। अगला सवाल देखते हैं 12वां। यहाँ पे आपको दो युग्म दिए गए हैं और आपको देखना है कि कौन से सही तरीके से सुमेलित है। फॉर्मिक एसिड चींटी का डंक, चींटी के डंक में कौन सा एसिड होता है, ठीक है। फिर है ऑक्सैलिक एसिड पालक, एसिटिक एसिड सिरका, टार्टरिक एसिड अंगूर। अब आपको बताना है कि कौन से इस युग्म में दोनों जो दिए गए हैं वो बिल्कुल सही तरीके से सुमेलित है। पहला देखते हैं चींटी का डंक। जब चींटी के डंक की बात करें तो उसके अंदर फॉर्मिक एसिड होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। फिर दूसरा पालक के अंदर ऑक्सैलिक अम्ल होता है या ऑक्सैलिक एसिड होता है। फिर सिरका की बात करें तो एसिटिक एसिड होता है, और अंगूर की बात करें तो टार्टरिक अम्ल होता है या टार्टरिक एसिड होता है। ये चारों के चारों सही है। ऑप्शन डी जो है आपका सही उत्तर होगा। इसके एक्सप्लेनेशन में भी यही लिखा हुआ है, तो आप पढ़ लीजिएगा। अगला सवाल देखते हैं। लिटमस एक सामान्यतः प्रयुक्त अम्ल क्षार सूचक प्राप्त किया जाता है, ये किससे प्राप्त किया जाता है? कवक, लाइकेन, मॉस या फिर शैवाल से। जब हम लिटमस की बात कर रहे हैं ये लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। लिटमस क्या करता है? लिटमस पेपर पता करता है कि कोई पर्टिकुलर जो सॉल्यूशन है वो अम्लीय है या क्षारिक है या फिर एसिडिक है या बेसिक है। ठीक है, तो ये लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे लिटमस एक प्राकृतिक सूचक है जो अम्ल और क्षार की पहचान के लिए प्रयोग किया जाता है। आपने लैब वगैरह में इसको यूज किया होगा, लिटमस पेपर इसे कहा जाता है।
इसे विशेष प्रकार से लाइकिन से प्राप्त किया जाता है। लिटमस जब अम्लीय माध्यम में आप इस पेपर को रखेंगे तो यह लाल रंग का हो जाता है और जब इसे आप क्षारीय माध्यम में रखेंगे तो ये नीले रंग का हो जाता है। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है। यहाँ पे आपको बोल रहा है कौन सा केमिकल चेंज नहीं है। ठीक है, पहला देखते हैं क्वथन। क्वथन मतलब बॉइलिंग। दूसरा है हिमीकरण मतलब कि आपका फ्रीजिंग। तीसरा है संक्षारण, ये आपका कोरोजन से रिलेटेड है। और चौथा है गलन यानी कि मेल्टिंग। जब हम बॉइलिंग की बात कर रहे हैं, पानी बॉयल जब करते हैं तो वो बेसिकली आप देखेंगे कि बॉइलिंग पॉइंट के बाद वो गैस में कन्वर्ट होने लगता है, मतलब फिजिकल चेंज हो रहा है उसका। ठीक है, यहाँ पे उसका रासायनिक परिवर्तन नहीं हो रहा है। ठीक है, उसके बाद है आपका हिमीकरण। हिमीकरण मतलब फ्रीजिंग। जब पानी से बर्फ बनने की जो आपकी प्रोसेस होती है उसको हिमीकरण कहा जाता है। तो ये भी एक फिजिकल प्रोसेस है, ये भी एक फिजिकल प्रोसेस है। तीसरा है गलन, मेल्टिंग। जब बर्फ है और वो पानी में बदल रही है तो ये भी एक फिजिकल प्रोसेस है। मतलब इन तीनों में से कोई शारीरिक फिजिकल यूं कहें कि रासायनिक प्रोसेस नहीं है। ऑप्शन सी जो है संक्षारण, जो कि कोरोजन है। कोरोजन में क्या होता है कि आपके जो पानी हो गया या एयर हो गया, उसके अंदर उपस्थित ऑक्सीजन की वजह से अगर कुछ चेंजेस आते हैं, केमिकल चेंजेस आते हैं, वो आपका कोरोजन में आते हैं। यहाँ पे देखिए संक्षारण या फिर कोरोजन एक रासायनिक परिवर्तन है जिसमें धातु का हवा, नमी या अन्य रासायनिक पदार्थों के साथ प्रतिक्रिया करके नया पदार्थ बनाया जाता है। उदाहरण के तौर पर जब आप लोहा देखते हैं, लोहे के साथ ऑक्सीजन और थोड़ा सा अगर मॉइस्चर होता है तो वो ऑक्साइड बना लेता है और वो ऑक्साइड बेसिकली आपका रस्ट कहलाता है, जंग लगना जिसे कहते हैं। तो ये एक केमिकल चेंज है। ठीक है, सो ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ सही उत्तर होगा। अगला सवाल देखते हैं, कोशिका भित्तियां पाई जाती हैं पादप कोशिकाओं में, जंतु कोशिकाओं में, जीवाणु कोशिकाओं में। जब हम कोशिका भित्तियां यानी कि जो वॉल्स होती हैं उसके बारे में बात करते हैं तो ये पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, बिल्कुल सही है। जीवाणु कोशिकाओं में भी पाई जाती है, लेकिन ये जंतु कोशिकाओं में नहीं पाई जाती। ठीक है, तो 1 और 3 आपका सही उत्तर है। ऑप्शन सी जो होगा यहां आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, आप देख लीजिएगा इसे। अगला सवाल है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2024 द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, वैश्विक अर्थव्यवस्था ने वर्ष 2023 में 3.2% की समृद्धि दर्ज की, जो वर्ष 2022 की तुलना में थोड़ी अधिक है। फिर दूसरा है कि निवेशकों के कमजोर विश्वास के कारण प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, जो जिन्हें हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं, प्रवाह में कमी आई है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट जो देखें अगर, तो जो डेटा दिया गया है उसके यहाँ पे आप देखेंगे कि अधिक नहीं है लेकिन इनमें कमी आई है। तो पहला स्टेटमेंट तो यहाँ आपका गलत हो जाता है। हम देखेंगे एक्सप्लेनेशन के टाइम पे। यहाँ पे देखिए आप कि अगर हम लोग इस पर्टिकुलर रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ द्वारा विश्व आर्थिक परिदृश्य WEO के अप्रैल 2024 संस्करण के अनुसार वर्ष 2023 में वैश्विक अर्थव्यवस्था की संवृद्धि दर 3.2% थी, जो वर्ष 2022 की संवृद्धि दर से थोड़ी कम है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है क्योंकि ये दर कम है, यहाँ पे कहा गया है कि थोड़ी अधिक है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। फिर आ गया है दूसरा, निवेशकों के कमजोर विश्वास के कारण प्रत्यक्ष विदेशी निवेश फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्रभाव में कमी आई है। मार्केट में इन्वेस्टमेंट जो होती है वो आप देखिए कॉन्फिडेंस पे डिपेंड करती है। मार्केट अगर अच्छा जा रहा है तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो पैसा डाल देते हैं, या अगर निवेशकों का विश्वास जो है वो कमजोर होगा तो वो पैसा नहीं डालेंगे। इससे क्या होगा कि आप ये कहेंगे कि निवेश में कमी आएगी। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो केवल दो जो है आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। अब ये कमजोर विश्वास क्यों होता है? अगर मान लीजिए कि अगर भू राजनीतिक स्थितियां अच्छी नहीं है, अगर कहीं वॉर चल रहा है, या फिर आप देखिए कुछ देशों के बीच में संबंध अच्छे नहीं होते, उसकी वजह से ये सारी चीजें इंपैक्ट हो सकती है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन कर राजस्व उछाल की अवधारणा का सर्वोत्तम वर्णन करता है? ठीक है, कर राजस्व उछाल या फिर आप यूं कहें कि टैक्स बायोन्सी। टैक्स बायोन्सी एक टर्म है जिसे यूज किया जाता है इकोनॉमिक्स में। तो देखिए ये ऑप्शंस देखते हैं कि कौन जो है इसके बारे में सबसे अच्छे तरीके से वर्णन कर रहा है। कुल जनसंख्या में कर राजस्व का अनुपात, ये बिल्कुल इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है। दूसरा है कर दरों में परिवर्तन के प्रभावों सहित कर आधार में परिवर्तन के प्रति कर राजस्व की प्रतिक्रियाशीलता। जब यहाँ पे बात की जा रही है कि इसमें आपको कर दरों के साथ साथ यहाँ पे देखना है कि कर के आधार में भी परिवर्तन हो रहा है, मतलब कर के दरों का परिवर्तन, कर के आधार का परिवर्तन जब आपके देखेंगे कि राजस्व को कैसे प्रभावित करता है, अगर ये चीज देखी जाती है तो आप कहेंगे कि इसे हम लोग राजस्व उछाल या फिर कर राजस्व उछाल, टैक्स बायोन्सी कहते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी जो है आपका सही उत्तर होगा, क्योंकि यहाँ पे दो फैक्टर्स यहाँ पे बात की जा रही है। देखिए, एक तो है टैक्स रेट और दूसरा है आपका टैक्स बेस। टैक्स रेट और टैक्स बेस में चेंजेस कैसे आपके टैक्स रेवेन्यू को प्रभावित करते हैं, इसी को बोलते हैं बायोन्सी, टैक्स बायोन्सी या फिर राजस्व उछाल। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है आपका यहां सही उत्तर होगा। ऑप्शन सी में कहा जा रहा है कर दरों में किसी भी परिवर्तन पर विचार किए बिना, यहां पे क्या बोल रहा है कि आपको कर दरों के बारे में सोचना ही नहीं है। ठीक है, केवल कर के आधार टैक्स बेस में परिवर्तन के हिसाब से देखना है कि राजस्व में चेंज आता है कि नहीं आता है। लेकिन यहाँ पे जब हम बात करते हैं राजस्व उछाल की, तो हम लोग तीनों चीजें देखते हैं, टैक्स रेट देखते हैं, टैक्स बेस देखते हैं, उसके आधार पर देखते हैं कि टैक्स के रेवेन्यू में क्या चेंज आ रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है वो आपका यहाँ सही उत्तर होगा। इसकी परिभाषा यहाँ दी गई है कि कर राजस्व उछाल टैक्स बायोन्सी एक आर्थिक अवधारणा है जो यह मापती है कि कर राजस्व कर राजस्व, कर आधार और कर दरों में परिवर्तन के प्रति कितनी संवेदनशील है। ठीक है, तो हमने ये देख लिया है। अगला सवाल देखते हैं, वित्त वर्ष 2023 की तुलना में वित्त वर्ष 2024 में केंद्र सरकार द्वारा पूंजीगत व्यय परिनियोजन में किस क्षेत्र में सबसे अधिक वृद्धि हुई है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, रेलवे, सड़क परिवहन और राजमार्ग, आवासन और शहरी कार्य, और अगला है पुलिस। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो आपका सही उत्तर है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि यहाँ पे पूंजीगत व्यय यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर कहाँ पे ज्यादा हुआ है या कहाँ पे वृद्धि हुई है, तो ऑप्शन ए जो है वो आपका सही उत्तर है, रेलवे। ठीक है, ऑप्शन ए रेलवे, यहाँ पे लगभग 3.8% की वृद्धि हुई है। अगला सवाल देखते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 में उल्लिखित व्यय आंकड़ों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे यहाँ पूछा जा रहा है वित्तीय वर्ष 2023 में प्रमुख सब्सिडी व्यय में वर्ष दर वर्ष ईयर ऑन ईयर गिरावट आई है। दूसरा है वित्त वर्ष 2020 में पूंजीगत व्यय लगातार बढ़ रहा है। ठीक है, यहाँ पे आपको सही कथनों का चुनाव करना है। आर्थिक सर्वेक्षण की बात की गई है, इसलिए आप देखेंगे इकोनॉमिक सर्वे के डेटा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ज्यादा से ज्यादा बाकी कुछ नहीं तो आप देखेंगे कि फिस्कल डेफिसिट का डेटा हो गया या फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर का डेटा होगा, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, वित्तीय वर्ष 2023 से प्रमुख सब्सिडी व्यय में वर्ष दर वर्ष गिरावट आई है, ये बिल्कुल सही है। ये ट्रेंड है जो कि आपको फॉलो करना होता है, ट्रेंड सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके। ठीक है, फिर वित्त वर्ष 2020 से पूंजीगत व्यय यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर लगातार वृद्धि आई है, ये स्टेटमेंट भी सही है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन सी जो है आपका सही उत्तर होगा। यहाँ पे आप देख लीजिए, प्रमुख सब्सिडी व्यय में गिरावट, वित्तीय वर्ष 2023 से प्रमुख सब्सिडी व्यय में वर्ष दर वर्ष गिरावट दर्ज की गई है। यह सरकार की सब्सिडी प्रबंधन और लक्षित वितरण नीतियों का यूं कह सकते हैं कि परिणाम है। ठीक है, सब्सिडी प्रबंधन यानी कि subsidy management and targeted distribution जो पॉलिसीज हैं गवर्नमेंट की, उसका यहाँ पे ये रिजल्ट देखने को मिला है। ठीक है, अगला है कि पूंजीगत व्यय में वृद्धि यानी कि आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर में वृद्धि, 2020 से पूंजीगत व्यय में निरंतर वृद्धि हो रही है। सरकार ने बुनियादी ढांचे और विकास परियोजनाओं में काफी निवेश बढ़ाया है। ठीक है, तो भी एक फैक्चुअल चीज है जो कि इकोनॉमिक सर्वे से हमें देखने को मिलती है। अगला सवाल है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 द्वारा साझा किए गए एफडीआई प्रवाह आंकड़ों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में शुद्ध एफडीआई प्रवाह वित्त वर्ष 2023 की तुलना में वित्त वर्ष 2024 में कम हुआ है। ठीक है, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि 2023 की तुलना में 24 में ये कम हुआ है। ठीक है, दूसरी बात है यहाँ पे वित्त वर्ष 2024 में भारत के सकल एफडीआई प्रवाह में 0.6% की वृद्धि हुई है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट तो सही है क्योंकि यहाँ पे ये अगर 2023 के रेस्पेक्ट में हम देखें तो यहाँ पे जो एफडीआई प्रवाह है वो कम हुआ है, ठीक है। दूसरा है वित्त वर्ष 2024 में भारत में सकल एफडीआई प्रवाह में वृद्धि हुई है। यहां हम बोल रहे हैं कम हुआ है, यहां हम बोल रहे हैं वृद्धि हुई है। लॉजिकली भी देखें तो आप कह सकते हैं, हालांकि ये दो अलग अलग आंकड़ों के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन दोनों ही एफडीआई से रिलेटेड है, ठीक है। तो थोड़ा अगर आपको सवाल वहां पे अगर आपको डेटा याद नहीं आ रहा है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, क्योंकि सवाल इसी तरीके से सेट भी किए जाते हैं, ठीक है। तो ये वाला गलत है, पहला वाला सही है, केवल एक जो है आपका यहाँ सही उत्तर होगा। डेटा यहाँ पे आप देख लीजिए, शुद्ध एफडीआई प्रवाह में कमी हुई है और दूसरा सकल एफडीआई प्रवाह में वृद्धि हुई है, ठीक है। तो आप ये बात यहाँ ध्यान रखेंगे। अगला सवाल देखते हैं, बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में बन रहे विश्व के सबसे बड़े राम मंदिर की वास्तुकला किस मंदिर परिसर से प्रेरित है? अमृतसर के स्वर्ण मंदिर से, कंबोडिया के अंकोरवाट से, कोणार्क मंदिर जो आपका उड़ीसा में है उससे, या फिर गुजरात का सोमनाथ मंदिर, ठीक है। यहां आप पाएंगे ऑप्शन बी जो है वो आपका सही उत्तर है, कंबोडिया के अंकोरवाट से प्रेरित है बिहार के पूर्वी चंपारण में बन रहे विश्व के सबसे बड़े रामायण मंदिर की वास्तुकला का कह सकते हैं प्रेरणा जो है कंबोडिया के अंकोरवाट से ली गई है, ठीक है। यही यहाँ पे लिखा गया है, आप एक बार पढ़ लीजिएगा इसे। अगला सवाल है, दरभंगा में निम्नलिखित में से किस अनुसंधान केंद्र ने राष्ट्रीय दर्जा हासिल कर लिया है? चावल अनुसंधान केंद्र, मखाना अनुसंधान केंद्र, आम अनुसंधान केंद्र या फिर गन्ना अनुसंधान केंद्र। आपका उत्तर है बी, मखाना अनुसंधान केंद्र। वैसे भी बिहार मखानों के लिए काफी फेमस है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन बी जो है आपका सही उत्तर है। यहाँ पे आप देखेंगे इसका एक दूसरा नाम है फॉक्स नट। ओके, मखाना का दूसरा नाम फॉक्स नट है, इसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल है, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में किस उद्योग को सर्वश्रेष्ठ उद्योग का पुरस्कार मिला है? Bharat Heavy Electricals Limited, Reliance Industries Limited, Dalmia Cements या फिर बरौनी थर्मल पावर स्टेशन। जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार बरौनी थर्मल पावर स्टेशन को मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि अगर रेन वाटर हार्वेस्टिंग या फिर अगर वाटर कंजर्वेशन की बात करें तो उसमें इन्होंने अच्छा काम किया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए जल प्रबंधन और संरक्षण के क्षेत्र में इन्होंने अच्छा काम किया है, इसके लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। ऑप्शन डी जो है आपका सही उत्तर है, बरौनी थर्मल पावर स्टेशन। अगला सवाल है, अक्षय आनंद सनी के कविता संग्रह का शीर्षक क्या है जिसके लिए उन्हें मैथिली भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार 2023 प्राप्त है? आप देखेंगे बोध संकेतन, ओल कतरा झोल कतरा, बाल गीत संग्रह, कहानियों का सफर। तो आपका ऑप्शन बी यहां सही उत्तर है, ओल कतरा झोल कतरा जो है इनकी कविताओं का शीर्षक है, ठीक है। अक्षय आनंद सनी, आप ये नाम याद रखिएगा, और इन्हें बाल साहित्य पुरस्कार मिला है 2023 में मैथिली भाषा में, ठीक है, ओल कतरा झोल कतरा। अगला सवाल है, <coughs> सार्वजनिक स्वच्छता में क्रांति लाने और सुलभ कॉम्प्लेक्स प्रणाली की स्थापना के लिए प्रसिद्ध किस सामाजिक कार्यकर्ता का हाल ही में निधन हो गया है? उषा किरण खान, ईला भट्ट, बिंदेश्वर पाठक या फिर जयंती पटनायक। सो ऑप्शन सी जो है वो आपका उत्तर है। बिंदेश्वर पाठक जो काफी फेमस हैं अपने सार्वजनिक स्वच्छता को लेकर के। यहाँ देखेंगे बिंदेश्वर पाठक जो सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक थे, ने भारत में स्वच्छता सुविधाओं में सुधार के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया है। हाल ही में उनका निधन हुआ है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। अगला सवाल है, All India Institute of Speech and Hearing AIISH satellite centre Uttar Bharat का पहला अत्याधुनिक केंद्र स्थापित किया गया है। कहां किया गया है? जोधपुर, जबलपुर, कानपुर या फिर प्रयागराज। तो अगर हम बात करें इस सवाल की तो इसका उत्तर है कानपुर। ऑप्शन सी जो है यहाँ पे सही उत्तर है आपका। ठीक है, देखिए हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने उत्तर प्रदेश के कानपुर में Ganesh Shankar Vidyarthi memorial college medical college में एक सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक का वर्चुअल उद्घाटन किया था और वहीं पे उन्होंने कानपुर में All India Institute of Speech and Hearing satellite centre की आधारशिला भी रखी। ठीक है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी जो है कानपुर आपका सही उत्तर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया है? ठीक है, आपको पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद अब सेना में भी आप देखेंगे कि महिलाएं हिस्सा ले सकती हैं, तो उसके बाद अब धीरे धीरे जो नेसेसरी चेंजेस हैं वो आ रहे हैं। अब एक सैन्य स्कूल की स्थापना की गई है जो कि मथुरा में की गई है। ऑप्शन ए जो है आपका सही उत्तर है यहाँ पे। ठीक है, मथुरा में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने देश की बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया, जिसमें लड़कियों को भी सैन्य शिक्षा और प्रशिक्षण प्राप्त करने का अवसर मिलेगा। अगला सवाल है, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन खबरों में देखा गया है, यह भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं आपके पास सऊदी अरब, ओमान, यूएई और ईरान। ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं इस सैन्य अभ्यास की जो कि डेजर्ट साइक्लोन है, इसका उत्तर है ऑप्शन सी संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, यूएई। ऑप्शन सी इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, डेजर्ट साइक्लोन इसका नाम है, संयुक्त सैन्य अभ्यास। ठीक है, अगला सवाल है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने ब्रह्मांडीय स्रोतों के से एक्सरे ध्रुवीकरण का अध्ययन करने के लिए पहला सैटेलाइट एक्सपोसेट लॉन्च किया है? आपके सामने है नासा, ईएसए यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी, अगला है इसरो जो कि इंडिया की स्पेस एजेंसी है, और उसके बाद है जाजा जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है। ठीक है, तो अगर हम बात करें एक्सपोसेट की तो एक्सपोसेट इंडिया ने लॉन्च किया है। ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा। ये क्यों लॉन्च किया गया है? तो ब्रह्मांडीय स्रोतों से अगर आप देखेंगे एक्सरे ध्रुवीकरण का अध्ययन करने के लिए इसका लॉन्च किया गया है। ठीक है, option C Indian Space Research Organisation that is ISRO. अगला सवाल है, हाल ही में 16वें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Ajay Narayan Jha, Arvind Panagariya, Niranjan Rajadhyaksha, Annie George Mathew. So आपका उत्तर है ऑप्शन बी। ये बिल्कुल बहुत प्रोमिनेंट और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे, बजट 2024-25 के अनुसार बिहार का अनुमानित राजकोषीय घाटा कितना है? ऑप्शन दिए गए हैं 2.78%, 3.28%, 2.98% एंड 3.48%। अगर आप देखेंगे इसका उत्तर है सी 2.98%। वित्तीय वर्ष 2024-25 में राजकोषीय घाटा लगभग 29,095.42 करोड़ रुपए रहने का अनुमान है, जो कि आप देखेंगे लगभग 2.98% है। ठीक है, तो आप ये देख लीजिएगा। राजकोषीय घाटा क्या होता है, सिंपल भाषा में कहें कि सरकार की जितनी आमदनी है और सरकार का जितना खर्च है, अगर सरकार का खर्च आमदनी से ज्यादा हो जाता है तो उसे हम लोग राजकोषीय घाटा कहते हैं। और इसकी भरपाई करने के लिए सरकार या तो उधार लेती है या फिर अपने एसेट्स को बेचती है। ठीक है, तो ये है आपका राजकोषीय घाटा। अगला सवाल देखते हैं। बिहार सरकार ने बजट 24-25 में 7 निश्चय 2.0 के अंतर्गत सुशासन योजनाओं पर निम्नलिखित में से कितनी धनराशि को व्यय करने का अनुमान लगाया है? 5040 करोड़, 6050 करोड़, 4030 करोड़ या फिर 5545 करोड़। ऑप्शन ए आपका जो है सही उत्तर है कि बिहार के बजट के अनुसार 5040 करोड़ रुपए आप यहाँ पे 7 निश्चय योजना के तहत खर्च किए जाएंगे। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मदें बिहार राज्य के स्वयं के कर राजस्व में शामिल है? वाणिज्यिक कर यानी कि कमर्शियल टैक्स, भू राजस्व यानी कि रेवेन्यू से रिलेटेड चीजें, then land revenue से रिलेटेड चीजें, अगला है परिवहन जो आपका ट्रांसपोर्टेशन होता है, और स्टाम्प एवं पंजीकरण। तो यहाँ पे आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। देखा जाए तो ये चारों की चारों मदें जो है बिहार सरकार के स्वयं के यूं कहें कि कर राजस्व में शामिल है। ऑप्शन डी जो है आपका सही उत्तर होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार राज्य के स्वयं के कर राजस्व में वाणिज्यिक कर, भू राजस्व, परिवहन और स्टाम्प एवं पंजीकरण शुल्क शामिल है, और इसके अलावा भी कुछ जो है सोर्सेज होते हैं। अगला सवाल है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार राज्य की अनुमानित प्रति व्यक्ति आय कितनी है? 54,567 रुपए, 56,481 रुपए, 57,276 रुपए या फिर 59,637 रुपए। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही उत्तर है, 59,637 रुपए। ये बिहार की आप यूं कहें अनुमानित प्रति व्यक्ति आय है, पर कैपिटा इनकम है। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका जो है सही उत्तर है, जो कि हमने देख लिया है। अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, कृषि और संबद्ध क्षेत्रों का वर्ष 2018-19 से वर्ष 2022-23 के दौरान सकल राज्य मूल्यवर्धन that is gross state value addition में औसतन लगभग 20% का योगदान रहा है। दूसरा है, बिहार में शुद्ध बोया गया क्षेत्र राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 50% से भी कम है। ठीक है, यहाँ पे अगर आप उत्तर देखेंगे तो उत्तर है ए, यानी कि पहला स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन जब हम दूसरे स्टेटमेंट की बात करें ये कह रहा है कि 50% से भी कम है, नहीं, जबकि ये ज्यादा है, ये लगभग 54% के आसपास है। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे कि ये 54.2% है, तो आपका दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। पहला स्टेटमेंट सही है, जहां पे अगर ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडिशन की बात करें तो लगभग 20% का योगदान है किसका, एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर का। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं।
सुवर्ण भूमि के निम्नलिखित शासकों में से किसने नालंदा में एक बौद्ध मठ की स्थापना की और पाल राजा देवपाल से इसके रखरखाव हेतु 5 गांव देने का अनुरोध किया? चूड़ामणिवर्मन, बालापुत्रदेव, संग्राम धनंजय या फिर धरणीन्द्र। तो अगर हम बात करें कि किसने ये पाल राजा देवपाल से अनुग्रह किया था कि उन्हें आप 5 गांव दे दीजिए, वो है बेसिकली बालापुत्रदेव। ऑप्शन बी जो है आपका सही उत्तर है। ठीक है, ऑप्शन बी बालापुत्रदेव। इन्होंने नालंदा में एक बौद्ध मठ की स्थापना की थी और इसके रख रखाव के लिए 5 गांव मांगे थे देवपाल से। ठीक है, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा महाजनपद बिहार क्षेत्र में स्थित नहीं था? पहला है अंग, मगध, अवंती या फिर वज्जी गणराज्य। ठीक है, अवंती आपका सही उत्तर है। अवंती बेसिकली एमपी वाले, मध्य प्रदेश वाले एरिया में स्थित था। ठीक है, ऑप्शन सी आपका यहाँ सही उत्तर है। आप पढ़ सकते हैं, इसमें यही दिया गया है, अवंती महाजनपद वर्तमान के मध्य प्रदेश के एरिया में स्थित था। इसके अलावा बाकी जो है अंग, मगध और वज्जी जो है ये बिहार के आसपास के एरिया में स्थित थे। वैदिक काल में बिहार क्षेत्र को संदर्भित करने के लिए निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? कीकट, विहार या फिर व्रात्य। अगर हम बात करें विहार शब्द की, तो विहार शब्द बहुत बाद में आया है। जब हम बात करें बुद्धों के बारे में या फिर जो विहार होते थे उसके बाद में ये शब्द हमने यूज करना स्टार्ट किया। उससे पहले कीकट या व्रात्य शब्द यूज किया जाता था। 1 और 3 आप कह सकते हैं। ऑप्शन बी जो है यह आपका सही उत्तर है। ठीक है, यहाँ पे दिया गया है वैदिक काल में कीकट और व्रात्य शब्दों का उपयोग बिहार क्षेत्र को संदर्भित करने के लिए किया जाता है। कीकट का उल्लेख जो है ऋग्वेद में मिलता है, जबकि व्रात्य शब्द जो है उन समुदायों के लिए प्रयोग हुआ जो वैदिक मुख्य धारा से बाहर माने जाते थे। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। ऑपरेशन मेघदूत जिसने अप्रैल 2024 में अपने 40 वर्ष पूर्ण किए हैं, किससे संबंधित है? परमाणु परीक्षण, बांग्लादेश की मुक्ति, नगा विद्रोह या फिर सियाचिन ग्लेशियर में संघर्ष। सो ऑप्शन डी जो है वो आपका सही उत्तर है। ऑपरेशन मेघदूत जो है वो सियाचिन से रिलेटेड है। ठीक है, यहीं पे दिया गया है ऑपरेशन मेघदूत भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा 1984 में सियाचिन ग्लेशियर पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए चलाया गया था। आगे देखेंगे, अगला सवाल है, ल्यूपेक्स मिशन भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच की पहल है? जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम या फिर रूस। आपका उत्तर है जापान। ल्यूपेक्स भारत और जापान के बीच का एक मिशन है। यहाँ पे आप देखेंगे इसे किसके या फिर इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर जल और अन्य संसाधनों का पता लगाना। ठीक है, तो ल्यूपेक्स भारत और जापान के बीच का एक प्रोजेक्ट है, लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन इसका नाम है, और इसका उद्देश्य है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर संसाधनों का पता लगाना। अगला सवाल देखते हैं, अनुच्छेद 13 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह न्यायिक समीक्षा के सिद्धांत को स्पष्ट रूप से प्रदान करता है। दूसरा, यह प्रावधान करता है कि संविधान संशोधन एक कानून नहीं है और इसे न्यायालय के समक्ष चुनौती नहीं दी जा सकती। आपको यहाँ पे सही कथनों का चुनाव करना है। अगर हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 13 की, अनुच्छेद 13 की, तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि जुडिशियल रिव्यू यानी कि न्यायिक समीक्षा के लिए इस आर्टिकल का रेफरेंस दिया जा सकता है। तो स्टेटमेंट 1 तो आपका सही है। दूसरा है कि यह प्रावधान करता है कि संविधान संशोधन एक कानून नहीं है, इसे न्यायालय के समक्ष चुनौती नहीं दी जा सकती।
हालांकि इस बात को हमने इंटरप्रेट तो किया, लेकिन ये मूल रूप से संविधान में इस तरीके से लिखी नहीं गई है। ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पे हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि ये बात सही है, लेकिन संविधान का आर्टिकल 13 इसको आप यूं कहें कि डायरेक्टली नहीं बात करता, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। ऑप्शन सी जो है आपका सही उत्तर होगा यहाँ पे, केवल एक पहला स्टेटमेंट ही सही है। यहाँ पे आप देखिए सुप्रीम कोर्ट की जिस जजमेंट की बात कर रहा हूँ वो केशवानंद भारती जजमेंट है। यहाँ पे देखिए आप, अनुच्छेद 13 न्यायिक समीक्षा के सिद्धांत को स्पष्ट रूप से प्रदान करता है, जिसके तहत न्यायालय किसी भी ऐसे कानून को खारिज कर सकता है जो कि संविधान के किसी भी प्रोविजन का उल्लंघन करता है। ठीक है, उसके अलावा हालांकि यह स्पष्ट नहीं करता कि संविधान संशोधन कानून नहीं है, इस पर विचार केशवानंद भारती मामले में किया गया था। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने कहा कि यदि हमारे संविधान के तहत किसी पदाधिकारी को की तुलना अमेरिका के राष्ट्रपति से की जाए तो वह प्रधानमंत्री है, न कि संघ का राष्ट्रपति। जब हम देखते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री की तुलना अगर आपको करनी है तो हम अमेरिका के राष्ट्रपति से करते हैं। ऐसा किसने कहा था? ऐसा कहा था BR Ambedkar ने। ऑप्शन होगा आपका KT Shah, BR Ambedkar, Ramsay Muhar और फिर आइवर जेनिंग्स। ऑप्शन बी जो है आपका सही उत्तर है, BR Ambedkar ने यह कहा था कि अगर आपको अमेरिका के राष्ट्रपति की तुलना भारत के किसी पदाधिकारी के से करनी है तो वो भारत का प्रधानमंत्री है, ना कि संघ का राष्ट्रपति। क्योंकि आप देखेंगे कि रियल एग्जीक्यूटिव पावर जो होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद संसद के प्रावधानों से संबंधित है? अनुच्छेद 79 से 122 या फिर आर्टिकल 168 से 212, 245 से 255 या 256 से 263। सो अगर हम पार्लियामेंट की बात करें, संसद के बारे में बात करें, तो अनुच्छेद 79 से 122 जो है आपका बेसिकली वो आर्टिकल है जहां पे संसद के बारे में बात की गई है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं अनुच्छेद 79 टू 122। सचेतक के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका उल्लेख भारत के संविधान में किया गया है। दूसरा है, प्रत्येक राजनीतिक दल चाहे वह सत्ताधारी हो या विपक्ष का संसद में अपना सचेतक होता है। सचेतक जो है बेसिकली व्हिप जिसे कहा जाता है। तो आप देखेंगे कि भारत के संविधान में इसका उल्लेख नहीं किया गया, या फिर पार्लियामेंट्री रूल्स के बारे में बात करें उनमें इनका उल्लेख नहीं किया गया। इनको कन्वेंशन के आधार पर, मतलब एक परंपरा है चली आ रही है, उसके आधार पर इनको बनाया जाता है। तो पहला स्टेटमेंट तो आपका गलत हो गया। ठीक है, फिर दूसरा देखेंगे कि प्रत्येक राजनीतिक दल चाहे वो सत्ताधारी हो या विपक्ष का संसद में अपना सचेतक होता है, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन आप कहेंगे कि केवल दो सही है, यानी कि ऑप्शन सी जो है आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, सचेतक के बारे में बात कर चुके हैं। यहाँ पे आप देखिए कि पहला कथन सही नहीं है, क्योंकि भारतीय संविधान, संसद के नियम और संसदीय कानून किसी में भी सचेतक के पद का कोई उल्लेख नहीं किया गया है। संसदीय सरकार की परंपराओं के आधार पर यह आधारित है। ठीक है, अगला सवाल है, भारत के उपराष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए पात्र होने के लिए किसी भी व्यक्ति की आयु जो है वो 30 वर्ष पूरी होनी चाहिए। जब हम बात करते हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा के लिए आपको 35 वर्ष की आयु चाहिए होती है। तो यहाँ पे जब हम बात करें कि उपराष्ट्रपति के योग्यता है, उसमें से एक योग्यता यह भी है कि वो राज्यसभा का मेंबर होने के लिए योग्य होना चाहिए, यानी कि ये आयु जो है वो 35 वर्ष होनी चाहिए, ना कि 30 वर्ष। तो ये गलत हो गया। फिर दूसरा है, उन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। अगला भी पढ़ लेते हैं, उनका निर्वाचक मंडल राष्ट्रपति के चुनाव के निर्वाचक मंडल के समान ही है, ऐसा नहीं है। इन दोनों का जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है या फिर यूं कहें कि निर्वाचक मंडल होता है, ये दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है। अगला है, उनका चुनाव फर्स्ट पास्ट the post प्रणाली पर आधारित है, ये भी बिल्कुल गलत है, ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन पर आधारित होता है, ठीक है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा, क्योंकि इनकी योग्यताओं में से एक योग्यता यह भी है कि इन्हें राज्यसभा का मेंबर होने के लिए योग्य होना होगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, किसने सती प्रथा को समाप्त करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? ये हमें सबको पता है, राजा राम मोहन राय इसका आंसर है, इसको ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक ने राजा राम मोहन राय के एफर्ट्स के बाद 1829 में सती प्रथा को इलीगल घोषित कर दिया गया था, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, वर्ष 1902 में नियुक्त फ्रेजर आयोग किससे संबंधित था? पुलिस सुधार, प्रशासनिक सुधार, शैक्षिक सुधार या फिर सामाजिक सुधार? तो आपका उत्तर है पुलिस सुधार। पहली पुलिस आयोग या पुलिस कमीशन जो बना था वो 1902 में, उस वक्त लॉर्ड कर्जन जो थे वायसराय थे, एंड वो बिलीव करते थे कि जो आपका प्रशासन है या फिर पुलिस व्यवस्था है वो सुदृढ़ होनी चाहिए। तो उसके लिए 1902 में सर एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में एक आयोग बनाया गया था, जिसका पुलिस आयोग बनाया गया था, और वहां पे जो पुलिस से रिलेटेड जो सुधार है उनके बारे में उनको बोला गया था कि रिकमेंडेशन दी जाए, ठीक है। अगला सवाल है, फरीद खान को शेर खान की उपाधि किसने दी थी? बहार खान लोहानी, बैरम खान, मेदिनी राय या फिर इस्लाम शाह, ठीक है। जब हम बात कर रहे हैं फरीद खान, ये बेसिकली आपके शेरशाह सूरी हैं, इनको शेर खान की उपाधि दी थी बहार खान लोहानी ने, क्योंकि ये काफी ब्रेव थे, बहादुर थे, इसलिए इनको शेर खान की उपाधि दी गई थी। बहार खान लोहानी जो है आपका सही उत्तर है, ऑप्शन ए। फरीद खान जिसे शेरशाह सूरी के नाम से जाना जाता है, सूर वंश का संस्थापक था। ये दूसरे अफगान साम्राज्य के इन्होंने स्थापना की थी। पहला अफगान साम्राज्य आपका लोधी साम्राज्य था और ये दूसरा अफगान साम्राज्य सूर साम्राज्य जिसकी स्थापना इन्होंने की थी, ठीक है। ये सासाराम के जागीरदार हसन खान का पुत्र था। बिहार के अफगान गवर्नर बहार खान लोहानी के यहाँ कार्य किया और जिन्होंने इनको बहादुरी के लिए शेर खान की उपाधि भी दी, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, कौन से क्षेत्र अपने फलों की उद्यान कृषि के लिए विश्व के बाग के रूप में जाने जाते हैं? उष्णकटिबंधीय, समशीतोष्ण क्षेत्र या फिर भूमध्य सागरीय या फिर ध्रुवीय क्षेत्र। ऑप्शन सी जो है भूमध्य सागरीय क्षेत्र। इनकी जो क्लाइमेट होता है ये एक विशेष प्रकार का क्लाइमेट होता है जिसकी वजह से यहाँ पे फलों का उत्पादन होता है, ठीक है। इसके लिए इनको विश्व के बाग कहा जाता है, भूमध्य सागरीय क्षेत्र, ठीक है।
महाद्वीपों के पश्चिमी और दक्षिण पश्चिमी किनारों पर भूमध्य सागरीय वनस्पति पाई जाती है। अब भूमध्य सागर के एरिया में जो वनस्पति होती है वैसे ही क्लाइमेट कहीं और भी होता है और वो जनरली महाद्वीपों के पश्चिमी और दक्षिण पश्चिमी किनारों पर होता है। यहाँ पे भी ये बाग उपस्थित होते हैं। इसके लिए आप कहेंगे कि भूमध्य सागरीय क्लाइमेट जो होता है वो एक ऐसा क्लाइमेट है जहां पे फलों की खेती की जा सकती है। यूरोप, अफ्रीका, एशिया में भूमध्य सागर के आसपास के क्षेत्रों में पाई जाती है। इनको फलों के उद्यान कृषि के लिए विश्व के बाग कहा जाता है। ठीक है, तो हमने इस बारे में बात कर ली है। अगला और अंतिम सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा अफ्रीकी देश विश्व भर में उत्पादित स्वर्ण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा उत्पादित करता है? लीबिया, दक्षिण अफ्रीका, नाइजीरिया, जिम्बाब्वे और जायरे। यहाँ पे आपसे बोला गया है कि यहाँ स्वर्ण उत्पादन के बारे में कहा गया है कि कौन से इंपॉर्टेंट कंट्रीज है अफ्रीका के। तो दक्षिण अफ्रीका और अगर हम देखें जिम्बाब्वे और जायरे, ये तीन ऐसी कंट्रीज हैं जहां पे आप देखेंगे कि गोल्ड का काफी उत्पादन किया जाता है। तो आपका 2, 4 एंड 5 ऑप्शन सी जो है वो सही उत्तर है यहाँ पे। ठीक है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे, इसके बारे में बात कर चुके हैं, दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायरे, यहाँ पे गोल्ड का उत्पादन होता है। इसके अलावा अन्य मूल्यवान खनिज भी यहाँ होते हैं जैसे तांबा, लौह अयस्क, क्रोमियम, यूरेनियम, कोबाल्ट, बॉक्साइट। तेल के भंडार भी यहाँ पाए जाते हैं जो जनरली आपको नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला में मिलेंगे। ठीक है, तो इसी के साथ आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं विराम देंगे। आप इसको अपने प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हैं, इसको रिवीजन के लिए यूज कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा, फिर मिलेंगे किसी एपिसोड में। तब तक के लिए have a nice day, thank you and please subscribe the channel.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।